Welcome back to Sports Flashes, the world's biggest sports radio channel. मैं हूं आरजे सिड, मेरे साथ स्टूडियो में सौरभ, रजत भाटिया, India के IPL player, and Mister Sonu Sharma, who's played for Tripura, who's played for Haryana, who's played for Air India, Indian Airlines. हम चारों मिलकर कर रहे हैं यहाँ पे क्रिकेट लाउंज, जिसमें डिस्कशन हो रहा है India और ऑस्ट्रेलिया की T20 series का। पहला मैच Vishakhapatnam में बस शुरू ही होने वाला है और इसकी फीड आप हमारे साथ सुन सकते हैं, देख सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे, हमारे Facebook पे, Twitter पे, और कमेंट्स भी कर सकते हैं, अपने सवाल भी पूछ सकते हैं हम चारों से। तो इस बीच टॉस हो गया है और टॉस अनफॉर्चुनेटली एरन फिंच ने जीत लिया।
और सबसे बड़ी बात है कि बहुत ऐसा डिसीजन लिया, बहुत स्ट्रॉन्ग डिसीजन लिया है उन्होंने पहले फील्डिंग करने का, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि आप ऐसी विकेटों पे जहाँ पे आपको घास नहीं दिख रही, आप पहले खेलना ही चाहते हैं कि भाई बाद में बॉल टर्न करेगा, पर शायद उन्होंने अपना होमवर्क किया हुआ है
Chase. Right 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 right.
हाँ,
और या वो फिर जानते हैं कि, और ये एक और बहुत बढ़िया बात है कि शायद मुझे ये नहीं पता कि ऑस्ट्रेलिया की साइड से एडम जैम्पा खेल रहे नहीं खेल रहे, बट अगर वो खेल रहे हैं ये उनके लिए बड़ा फेवरेट ग्राउंड है, क्योंकि उनका बेस्ट बॉलिंग फिगर जिस मैच में मैं खेल रहा था उनके साथ
अभी लाइनअप बता रहे हैं हमारे स्टैट मैन।
6 for, right right.
rising Pune giant के लिए, तो इसी ग्राउंड पे था शायद, अगर मैं गलत नहीं हूं तो।
अच्छा, इसी ग्राउंड पे थे? नहीं, कैसे गलत होंगे, आप तो मौजूद थे वहां पे।
Oh yes, 6 for लिए थे, क्या 6 विकेट लिए थे, हाँ क्या बॉलिंग करी थी।
बिल्कुल बिल्कुल, और वो भी सनराइजर्स के अगेंस्ट, वो मैच हम हार गए थे जबकि।
सनराइज गए, कॉलेज टीम हार गए थे लेकिन, हाँ यस यस यस, पुरानी यादें, right.
नहीं है, पुरानी यादें।
Darcy Short, yes, open करेंगे ऑब्वियसली, पूरे लाइनअप शेयर करेंगे थोड़ी देर में आपसे, लेकिन Indian cricket team is wearing black arm bands for the Pulwama attack के लिए वहाँ पर, तो काफ़ी, और 2 मिनट का साइलेंस भी वहाँ पर रखा जाएगा, तो होपफुली प्रेयर्स हमारे अभी भी साथ में है फॉर the CRPF jawans.
Yes of course,
और उसी से बर्निंग क्वेश्चन भी हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे, should India play Pakistan और नॉट। और जल्दी से रजत भाटिया और सोनू के रिएक्शन लेते हैं, should India play Pakistan और not in the World Cup? लगातार ये बात हो रही है, डिस्कस हो रहा है।
देखिए, India को जो भी स्टैंड लेना चाहिए मिलके लेना चाहिए, और ये जो इस टाइम पे गवर्नमेंट करेगी, हर बंदा इस टाइम पे गवर्नमेंट के साथ होना चाहिए खड़ा।
Right right
absolutely.
और ये एक बहुत दुख की घड़ी थी और दुख की घड़ी है, और ये हमेशा एक ऐसा जो इंसिडेंट जो हुआ है इसमें India को हमेशा अपना स्टैंड लेना चाहिए।
right right, बिल्कुल,
वर्ल्ड कप का क्या, कोई भी मैच हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे लिए हमारे जवान इंपॉर्टेंट है, और जो भी हुआ है ये बहुत बहुत ही बड़ा लॉस है और हमें ये कभी नहीं भूलना चाहिए।
डजंट मैटर, बिल्कुल, राइट राइट, बिल्कुल बिल्कुल। सोनू।
बिल्कुल, ये देखिए Sports भी हेल्दी एटमॉस्फेयर में खेला जाता है। अगर एटमॉस्फेयर हेल्दी है तो Sports भी अच्छा लगता है। तो इसमें बिल्कुल अब गवर्नमेंट के डिसीजन के साथ जाना चाहिए, कंट्री के लोगों के डिसीजन के साथ जाना चाहिए। जो चीज़ चल रही है, जो लोग चाह रहे हैं, बिल्कुल Sports बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, बट Sports भी तभी है जब कंट्री फर्स्ट है।
राइट,
तो बिल्कुल let's see कि what is the decision of the government and we should back that up.
बिल्कुल। और प्लेइंग 11 अभी बस कुछ मोमेंट्स में शेयर करने वाले हैं आपके साथ। और मीनवाइल आप अपने क्वेश्चंस यूट्यूब, Twitter और Facebook पे लगातार भेजते रहिए। सारे क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पर रजत भाटिया से और सोनू से यहाँ पर एड्रेस करेंगे, उनसे पूछेंगे। और हम लोग बात कर रहे थे ऑस्ट्रेलिया की, तो ऑस्ट्रेलिया ने यहाँ पर टॉस जीत के, जैसे रजत ने बताया कि फील्डिंग का निर्णय लिया, थोड़ा बोल्ड डिसीजन मांग रहे हैं because pitch turn हो सकती है,
बोल्ड तो क्या है, मतलब पहले ही कह रहे थे अपन लोग, डिस्कस कर रहे थे ना कि फील्डिंग होनी चाहिए जो टॉस जीतेगा।
<laughs> फील्डिंग होनी चाहिए। लेकिन हाँ, लेकिन वो जैसे विकेट थोड़ा टर्न कर सकता है क्योंकि घास नहीं छोड़ी, बिल्कुल पाटा विकेट लग रहा है, तो अगर टर्न कर गई बॉल वहां तो थोड़ा डाइसी उनके लिए, लेकिन तैयार करके आए।
राइट
तो आपके लिए डेंजरस बैट्समैन वहां से कौन है, किसको पिक करेंगे आपके भैया इसको संभाल के खेलना है या फिर रोकना पड़ेगा ऑस्ट्रेलिया की तरफ से, अगर इंडियन पर्सपेक्टिव से बात करें?
देखिए, जब 11 पता चल जाएगी तब मैं आपको पूरा ठीक तरीके से बता पाऊंगा, बट मुझे तो ऑब्वियस ही बात है जो लोग यहाँ पे खेल चुके हैं इंडियन Conditions में वो मेरे लिए डेंजरस हैं।
Right right right.
मैक्सवेल खेल चुके हैं, डार्सी शॉर्ट लास्ट ईयर खेल के गए हैं, और ऐसे बहुत सारे बैट्समैन हैं,
राइट
Finch is also there, Finch Stoinis है, राइट
Finch हैं, स्टोनिस हैं, तो ये ऐसे प्लेयर हैं, ये डेंजरस हैं।
राइट,
और बाकी अब इस टाइम पे हमारी बैटिंग पहले है, तो मुझे ये उम्मीद करता हूँ कि एक ऐसा टोटल खड़ा किया जाए जो उनके लिए बिल्कुल चेजेबल ही ना हो।
बिल्कुल,
राइट। एक प्लेयर जो सेट है कि खेलेगा ही अब India के लिए, जिसको कैप अभी मिली, मार्कंडे।
बिल्कुल, मयंक मार्कंडे,
मैं बता रहा था थोड़ी देर पहले कि ये साहब भी फास्ट बॉलर बनने गए थे बाकियों की तरह, लेकिन फिर इनकी कदकाठी देख के इन्हें एडवाइस दी गई कि स्पिनर बन जाए और it work for him.
बिल्कुल।
एक और इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये शर्मा जी हैं, मार्कंडे हैं नहीं।
तो शर्मा जी से बात करते हैं ना इनके बारे में, सीधे सोनू शर्मा जी से करते हैं।
हाँ, तो ये शर्मा ही हैं, ये मयंक शर्मा है, इनके पिताजी भी शर्मा है, माताजी भी ऑब्वियसली शर्मा है।
और बड़ी अच्छी बात बोली सिड ने अभी, और जैसे रजत ने बताया था और सोनू ने बताया कि Mayank Markande wanted to be a fast bowler, लेकिन उनके कोच ने बोला कि आपकी आर्म में इतनी स्ट्रेंथ नहीं है तो you should bowl spin. तो कितना लॉजिकल होता है आपका बॉडी फ्रेम में आपको पहचानना चाहिए कि भैया मैं केपेबल इनफ हूँ कि नहीं हूँ, मैं इतना तेज जनरेट कर पाऊंगा पेस, जरूरी होता है अपनी बॉडी भी देखें।
देखिए बिल्कुल ये कोच को देखना होता है, जो कोचेज होते हैं आइडेंटिफाई करते हैं, यही उनका जॉब है कि कौन सा प्लेयर किस रोल में सूट करता है।
Right right
अब जैसे आप ग्रोथ अप देखते हैं हेल्थ बाय हाइट देखते हैं, बिल्टअप देखते हैं, कितना एथलेटिक है कि फास्ट बॉलर्स होते हैं, आप देखा जाए तो जो 140 प्लस डालते हैं बेसिकली नेचुरल भी होते हैं, ये एक
राइट,
यस,
नेचुरल चीज होती है जिसके साथ उनमें स्किल जोड़ दी जाती है।
राइट।
बिल्कुल,
बट इनको इसके उस बिल्ट के हिसाब से नहीं लग रहा था कि फास्ट बॉलर हैं, तो कोच ने बिल्कुल राइटली डिसीजन दिया, इनको लेग स्पिनर बनाया और वो चीज़ सूट कर गई इनको। तो ये एक आइडियल होता है, ये आई होती है एक और एक नेचुरल टैलेंट होता है, वो कॉम्बाइन हो जाता है तो वो डेडली हो जाता है। और इस लेवल पे आज पहुंच गए हैं कंट्री तक, तो कुछ टैलेंट है तभी यहाँ तक पहुंचे परफॉर्म करके।
राइट,
आज टीम बड़ी बिट्स एंड पीसेस में रिवील हो रही है। अभी अभी खबर आई है कि शिखर धवन टीम में नहीं है, केएल राहुल ओपनिंग करेंगे।
आ गए टीम आ गई,
मौका मिल गया राहुल को वापस।
बिल्कुल। और
जी, और मुझे लगता है कि अभी और मौके मिलेंगे और मैं उम्मीद करता हूं कि इन मौकों का फ़ायदा उठाया जाए, क्योंकि केएल राहुल, हाँ बिल्कुल, केएल राहुल के लिए बहुत ज़रूरी है कि अपने मौकों को क्या कहते हैं, ठीक तरीके से यूज़ करें।
टीवी शोज पे नहीं आएंगे तो और मौके मिलेंगे।
शिखर धवन को ज़रूर बाहर बिठाया गया है, बट एक देखना होगा कि किस तरीके से।
बिल्कुल। शिखर धवन को बैठा देना बाहर, थोड़ा लॉजिक आपको लग रहा है इस बारे में, क्या रीजन क्या है?
देखिए, मैं हमेशा लेफ्ट एंड राइट इस कॉम्बिनेशन में चलता हूँ।
हमेशा राइट राइट
मुझे हमेशा लगता है कि फिर आपके लिए ये रहता है कि हम लेफ्ट आर्म स्पिनर लेकर आएँ या राइट आर्म ऑफ स्पिनर लेकर आएँ, तो मैं तो हमेशा चलता हूँ।
राइट।
बट मुझे ऐसा लगता है कि हो सकता है इंडियन टीम ट्राई कर रही है, केएल राहुल को और चांस दे रही है, शायद वो देखना चाहती हैं कि केएल राहुल शायद कुछ ऐसा करें। और केएल राहुल का पीछे T20 के अंदर प्रदर्शन भी ठीक रहा है, उन्होंने एक कोई क्रैकिंग से एक इनिंग खेली हुई है पीछे।
India के हाईएस्ट वो 1 रन लॉस था अगेंस्ट
राइट,
हाँ, तो
West Indies, that was highest.
और हाँ, केएल राहुल को आपको लगता है नहीं रिसेंट टाइम में बड़ा स्ट्रगल करा केएल राहुल ने, तो मे बी उनको चांसेस दिए जा रहे हैं कि इवेंचुअली वर्ल्ड कप से पहले फॉर्म में आ जाए, इसलिए ट्राई कर रहा हूँ शिखर को ड्रॉप करना।
शायद जो भी आप ट्राई कर सकते हैं वर्ल्ड कप से पहले इन्हीं मैचेस में कर सकते हैं, या फिर आप आईपीएल में आप फ्रेंचाइजी आपकी ट्राई करें, बट उसमें फिर आपका जोर तो चलता नहीं है, वो
ये नहीं, मैं 5-7 मैच रह गए।
बिल्कुल
Right right right
franchisee के ऊपर होता है, वहाँ पे
बिल्कुल।
right right.
staff क्या होता है, देखते हैं।
Playing 11 अनाउंस हो गई है। Rohit Sharma, KL Rahul, Virat Kohli the captain, Rishabh Pant, MS Dhoni, Dinesh Karthik. ये ट्रायो खेल रहा है हर बार विकेट कीपर्स का। कृणाल पांड्या, उमेश यादव, मयंक मार्कंडे, यजुवेंद्र चहल और जसप्रीत बुमराह। ये है India की 11।
First reaction Sonu, team जो अभी
Yes, I saw a smile on Rajat's face.
बिल्कुल
What
नहीं, मैं तो
<laughs>
was that for?
Spinner देख के मेरे को स्माइल आती है कि भाई
इस पर देख के
Okay.
हाँ जी, पर ये अच्छी बात है कि आप अपने 5 बॉलर लेके चल रहे हैं इसके अंदर, कि आपने कुणाल पांड्या भी डाले हैं, उमेश यादव भी है, जसप्रीत बुमराह भी है, मयंक मार्कंडे भी और चहल भी है, तो आप अपने 5 बॉलर लेके चल रहे हैं।
<laughs> राइट राइट।
इसका मतलब आप ये उम्मीद करते हैं कि इसमें जो ऑलराउंडर की भूमिका जो हार्दिक पांड्या से उम्मीद की जा रही थी कि वो खेलेंगे, वो उनके भाई से उम्मीद अब की जाएगी
बिल्कुल।
बिल्कुल।
कि वो निभाएं। और अच्छा किया था उन्होंने, जो हाँ वो अच्छा कर रहे हैं।
हाँ, टू एन एक्सटेंट एक मैच तो ऑस्ट्रेलिया में काफी अच्छा खेले हैं।
मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ज़रूरी है उनको भी देखना वर्ल्ड कप से पहले।
बिल्कुल बड़ा पॉजिटिव इंटेंट है। देखें आप टीम मैनेजमेंट का, they are giving chances to youngsters, ये बड़ा अच्छा इंटेंट है।
yes,
आप देखिए ये बहुत चेंजेस आया है इंडियन फॉर्मेट में, पहले ये चेंजेस बहुत साल पहले इतना नहीं था, ये इंटेंट चेंज हुआ है। शायद यही कारण है कि हमारी बेंच स्ट्रेंथ बहुत स्ट्रांग हो गई है, हमारे पास टैलेंट निकल के आ रहा है कि हम नंबर 1 वर्ल्ड में बनते जा रहे हैं।
राइट।
ये बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। I am very happy कि जो आप प्लेयर ले रहे हैं, आप बिना टेस्ट किए कैसे उसे बैक कर सकते हैं।
बिल्कुल।
आप टेस्ट करिए, अगर उसमें कोई लगती है आपको क्वालिटी तो उसे कंट्री के लिए यूज कीजिए। So very happy with this.
और यूट्यूब पे सिर्फ लगातार रिएक्शन आ रहे हैं हमारे पास, और हमारे पास राजू यादव जी बोल रहे हैं कि टॉस जीतकर पहले बैटिंग करना चाहिए था भारत को।
सो जी,
राजू जी, टॉस India जीती नहीं, ऑस्ट्रेलिया टॉस जीती है, तो कोई बात नहीं, आप दोबारा एक्टिव मोड में आ जाइए। और मनीष बोल रहे हैं कि India should win today, तो ट्रिमेंडस रिएक्शन आ रहा है यूट्यूब पे, आप भी अपने रिएक्शन भेजते रहिए। और धीरज शर्मा हाई बोल रहे हैं रजत को, सोनू को, और सनी पटेल बोल रहे हैं हाई टू रजत। और बहुत दिनों बाद देख रहे हैं सनी आपको अपने वो टिपिकल पर्पल वाली ड्रेस के बड़े फैन थे आपके, बड़े अच्छी बॉलिंग करी थी रजत भाटिया ने, लगातार 2-3 सीजन लगातार अच्छा परफॉर्मेंस दिया था केकेआर के लिए।
यस।
विकास शर्मा बोल रहे हैं कि बड़ा मजा आ रहा है अभी प्री मैच देखने में, thank you so much. आप देखते रहिए और क्वेश्चंस हैं वो भी भेजते रहिए लगातार, we will take it all questions.
इस बीच ऑस्ट्रेलियन प्लेइंग 11 हमारे स्टैट्समैन कह रहे हैं कि अनाउंस हो गए। हाँ भाई देख लिया। Aaron Finch captain, Darcy Short, Marcus Stoinis, Glenn Maxwell the dangerous man, Peter Handscomb जो आज डेब्यू कर रहे हैं ऑस्ट्रेलिया के लिए T20 में, वो विकेट कीपर की भी भूमिका निभाएंगे आज। Ashton Turner, Nathan Coulter Nile, Pat Cummins, Jhye Richardson, Jason Behrendorff और एडम ज़ैम्पा।
Zampa.
मुझे ऐसा लगता है कि इसमें 3 तो आपके बॉलर हैं जो एक आप उम्मीद करते हैं कि स्टोनिस आपको बॉल करके देंगे, कोल्टन है, पैट कमिंस है, जैम्पा का ये फेवरेट ग्राउंड रहा है। तो देखना ये होगा कि ऑस्ट्रेलिया अपनी जो बॉलिंग के साथ उतरी है वो शायद India को किस टारगेट पे रोके, क्योंकि जब आप एक एक्स्ट्रा बॉलर खिलाते हैं तो फिर आप एक बैट्समैन हमेशा कम रखते हैं अपनी टीम के अंदर।
बट मैं उम्मीद करता हूँ कि India एक अच्छा टोटल खड़ा करेगी, खासकर जब विकेट इतनी फ्रेश है। तो देखना होगा कैसे किस तरीके की विकेट खेलती है, ये बहुत अहम भूमिका निभाएगी।
राइट।
राइट, मुझे बड़ी इंटरेस्टिंग सी एक बात लग रही है, आप तीनों से कहना चाहूंगा, इनके पास एक विकेट कीपर ढूंढने में प्रॉब्लम हो रही है, हमारे पास तीन तीन एक लाइनअप में खेल रहे हैं।
और हाँ, और आज wicket keeping by the way Peter Handscomb कर रहे हैं विकेट कीपिंग, एलेक्स कैरी से नहीं करा रहे, तो they are also trying different
हाँ, उनसे करवा रहे हैं कीपिंग।
और उनके यहाँ वहाँ पे अकाल पड़ा हुआ है
options. अगर हमारे
वही मैं कह रहा हूँ,
विकेट कीपर का।
पास हमारे
एक जमाने में हमारे यहाँ होता था कि विकेट कीपर नहीं मिलता था, विकेट कीपर बैट्समैन नहीं मिलता था, हमारे पास इस टाइम तीन तीन है, तीन तीन तो लाइनअप में है, अभी कितने और तो वेटिंग इन the wings होंगे।
बिल्कुल फ्रिंज में इतने सारे खेल रहे हैं, Ishan Kishan, you name it, इतने सारे हैं।
Absolutely.
और अभी मैं ऑस्ट्रेलिया की लाइनअप देख रहा था तो टॉप 3 टॉप 5 अगर देखें तो top 5 heavy, obviously top order strong लग रहा है।
या
अब यहाँ से लेकिन मैक्सवेल का रोल बड़ा क्रिटिकल रहता है। मैक्सवेल बड़ी की पोजीशन पे खेलने आएंगे जब स्पिनर्स भी रोल प्ले कर रहे होंगे, तो मैक्सवेल का रोल यहाँ से इंपॉर्टेंट है। और
बिल्कुल है, मैक्सवेल खेले भी हैं बहुत ज़्यादा India में, फिंच खेले हैं, उनको
राइट,
राइट, एक्सपीरियंस है।
एक्सपीरियंस है यहाँ पर किस तरह से विकेट बिहेव कर रहा है। और शायद इस टॉस के बाद इस डिसीजन में भी इन प्लेयर्स का पुराने का रोल हो, उन्होंने भी सजेशन दिया हो Field करने के लिए, ये भी एक पार्ट हो सकता है।
Yes yes yes.
और 3 स्पिनर भी अगर आप देखें, जैम्पा हैं, ग्लेन मैक्सवेल ऑफ स्पिन डालते हैं, डार्सी भी ऑफ स्पिन करते हैं, तो ये भी एक देख सकते हैं इनके पास आज वो स्ट्रेंथ भी है, अगर विकेट में थोड़ा सा कुछ दिखता है परचेज तो इनको भी यूज किया जा सकता
पॉसिबल। India के लाइनअप से you basically satisfied है ना? आपने तो ये कहा कि बहुत अच्छा किया कि यंगस्टर्स को चांस दे रहे हैं, and according to Rajat it's a good move कि 5 स्पेशलिस्ट बॉलर्स लेके चल रहे हैं।
है। बड़ा बिल्कुल
और एक पॉजिटिव मूव होता रहता है, अगर 5 अगर आप पेसर्स खिला, सॉरी बॉलर्स खिला रहे हो तो लाइक मैसेज सेंड करते हैं कि बॉस विकेट लेने आ रहे हैं आपके हम।
बिल्कुल, और खासकर जब आप ऐसी विकेटों पे खेल रहे हो जो दिखने में तो पाटा लग रही है, तो आप उम्मीद ये भी करते हैं कि आपके बैट्समैन ऊपर के रन बनाएं, ऐसा ना हो कि आपकी जल्दी आउट हो जाए फिर आपकी टेल एक्सपोज हो जाती है।
राइट, हाँ, राइट राइट राइट, yes,
बट क्योंकि हमारी टीम में कृणाल पांड्या हैं, वो नीचे खेल सकते हैं, 3 विकेट कीपर हैं, तो ये तो है ही कि कोई अगर इंजर्ड हो जाए विकेट कीपर तो विकेट Keeping तो कर ही सकते हैं, एक के बाद एक के बाद एक पीछे खड़ा हुआ है।
right right. <laughs>
पर वो तीनों ही ऑब्वियसली बात है, ऋषभ पंत हैं, वो रुकते नहीं हैं। और देखना ये होगा कि आज के मैच के अंदर कि हमारे क्या कहते हैं, जितने भी हमारी जो बैटिंग लाइन है ऊपर की, खासकर मैं कहूँगा कि जो Virat Kohli हैं, उनको जो ऑस्ट्रेलियन गेंदबाजों ने क्या कहते हैं, मैं शायद नाम भूल रहा हूँ उनका, उन्होंने 3 बार आउट किया है।
Jhye Richardson, Jhye Richardson, हाँ, लास्ट मीटिंग में, लास्ट 3
बिल्कुल।
तो मुझे ऐसा लगता है कि ये प्रेशर Virat Kohli पे नहीं होगा, ये प्रेशर उनके बॉलर पे होगा कि भाई 3 बार आउट कर दिया है और आज आप India में खेल रहे हैं, तो Virat Kohli कहीं ऐसा नहीं है कि आज के दिन एक्सपोज ही कर दे उनको बिल्कुल ही।
मीटिंग्स में। राइट, एक बार और करो। हाँ हाँ,
हाँ, जनरली शॉर्ट ball से आउट कर रहे थे और यहाँ शॉर्ट बॉल कितना उठेगी <laughs> कितना उठेगी वो भी।
राइट राइट राइट। कहाँ फेंकेंगे आप, घुटने से ऊपर फेंक के दिखाइए। और जैसे रजत ने अभी बताया कि Virat Kohli प्रेशर में नहीं होंगे, झाई रिचर्डसन होंगे। एक और बॉलर प्रेशर में होंगे, उनका नाम है नेथन कॉन्टरलाइन, जिसने Virat Kohli को इन 6 T20 3 बार आउट किया है। लेकिन बॉलर बहुत अच्छे हैं रजत, नेथन कॉन्टरलाइन अच्छा बॉलर है,
कमाल के बॉलर हैं जी बिल्कुल, और ख़ासकर उस जगह पे जहाँ पे बाउंस बहुत अच्छा होता है।
बाउंस अच्छा था।
और बट यही बात होती है कि कई बार आप अपनी लय खो बैठते हैं अगर आपको शुरू में ही मार पड़ जाए। और 2020 एक बहुत फनी गेम है, मैं आपको बताऊं कि कई बार आप पहली बॉल पे छक्का खाते हैं और उसके बाद भी जब आपके एनालिसिस खत्म होते हैं तब भी आपकी इकोनॉमी 6 से कम रहती है।
Right. Right. Oh yes.
कई बार आपके 2 या 3 ओवर इतने अच्छे चले जाते हैं कि आप 5 की इकोनॉमी में चल रहे होते हैं और सडनली एक ओवर में आपको 20 रन पड़ जाते हैं।
बिल्कुल।
तो ये चीज़ देखने को होगी कि आप कमबैक किस तरीके से करते हैं। इस गेम के अंदर कमबैक करने का है, हर बार आप हर बॉल डालने के बाद आप अगली बॉल की वेट करते हैं, बट बैट्समैन के पास वो अपॉर्चुनिटी नहीं होती क्योंकि बैट्समैन को रन रेट भी ऊपर लेके चलनी है और उसके बाद शॉट्स भी खेलने हैं।
Right, right. Yes, yes. Right, right, right.
तो बहुत ज़बरदस्त है ये मुकाबला।
यार सोनू से मुझे एक बात जाननी है और रजत से भी, कि जब कोई बनी होता है, फॉर एग्जांपल आप लगातार किसी को आउट कर रहे हैं और as a batsman back of the mind रहता है कि बॉस ये मुझे लगातार मुझे स्ट्रगल कर रहा हूँ, जैसे शेन वॉर्न डैरल कनिंघम को बड़ा आउट करते थे, जेम्स एंडरसन ने बहुत आउट किया सचिन को, तो रहता है back of the mind?
देखो Saurabh भाई, ये रहता है दो तरीके से, एक नेगेटिव इंटेंट, एक पॉजिटिव इंटेंट।
क्या हाँ,
नेगेटिव इंटेंट अगर कोई लेगा तो वो प्रेशर में चला जाएगा, एक पॉजिटिव लेगा, जैसे Virat Kohli का जो पॉजिटिव इंटेंट है वो लेते हैं पॉजिटिवली।
राइट, पॉजिटिवली
अगर इन्होंने 3 बार आउट किया आज, वो ये उतरेंगे, अच्छा इसने मुझे 3 बार आउट किया है, आज इसी को देखता हूँ।
इसकी पिटाई करनी है आज।
तो ये पॉजिटिव इंटेंट है Virat Kohli का, इसीलिए वर्ल्ड में नंबर 1 है।
रजत,
तो आज वही इंटेंट से वो उतरेंगे, तो आज Virat Kohli खेलेंगे इनसे।
राइट, तो
सचिन ओलंगा पार्ट 2 है।
पर ये कंपटीशन उस साइड से भी मैक्सवेल और युजवेंद्र चहल के बीच में रहेगा।
चहल वाला भी है, Yes yes एब्सोल्युटली।
ये बहुत बड़ा है क्योंकि चहल और ये मैक्सवेल बहुत अच्छे दोस्त भी हैं और एक ही टीम से ये खेला करते थे।
पंजाब, राइट,
हाँ, तो मुंबई इंडियंस में जब पहले चहल थे तब उस time पे ये दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे।
मुंबई इंडियंस से भी खेले, हाँ मुंबई इंडियंस खेले, right, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
तो शायद मुझे ऐसा लगता है कि चहल ने उनकी कमियां सारी पढ़ ली हैं और
<laughs>
<laughs> एक्सप्लॉइट कर रहे हैं।
इसलिए वो चहल को नहीं मार पाते हैं और अगर मारने जाते हैं तो आउट हो जाते हैं।
Out हो जाते हैं, राइट।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो आज के मैच में ये भी एक कॉम्पिटिशन है जो देखने को होगा।
हाँ, पहले तो खैर India बैटिंग कर रही है तो India स्टार्ट करेगी बैटिंग इस विकेट पे।
यार सेठ, हमारे पास दो बॉलर्स बैठे हैं, क्वालिटी बॉलर्स बैठे हैं, तो उनसे भी पूछ लेते हैं कि जब वो खेलने जाते थे आईपीएल, जब मैचेस खेलते थे फर्स्ट क्लास में, तो कोई ऐसा बैट्समैन था कि बॉस इससे डर लग रहा है ऐसा?
यस। हाँ।
रजत, आपके साथ जब आईपीएल जाते थे आप, ये खतरनाक बैट्समैन है, अगर मैं जरा सा मिस करा हिट तो मैं बाहर जाऊंगा।
देखिए, बैट्समैन तो ऑब्वियस ही बात है कि बहुत सारे ऐसे India में आए हैं जो नॉर्मली आप इंडियन टीम के जो अगर किसी को डाल रहे होते थे तो उसमें एक रोहित शर्मा थोड़ा सा ऐसा लगता था कि ये कभी भी आपको अटैक कर सकते हैं।
राइट राइट। रोहित शर्मा, अच्छा, राइट राइट,
बट अटैक मतलब वो ये है कि आपको एक ओवर के अंदर 12, 13, 14 रन मार सकते हैं, ये है उनका।
ठीक है, <laughs>
बट क्रिस गेल एक ऐसे थे कि वो एक ही ओवर के अंदर आपको 4 या 5 छक्के मार सकते हैं।
बताइए। यस,
उनके अंदर इतनी पावर है, वो जो जस्ट शॉर्ट ऑफ लेंथ को वो बैकफुट से छक्का मार सकते हैं। और इंडियन खासकर 2020 में ग्राउंड थोड़े छोटे कर दिए जाते हैं और वहाँ पे वो जहाँ पे बॉल थोड़ा सा भी अगर ब्रेक नहीं हो रहा हो तो वो बहुत डेंजरस बैट्समैन हो जाते हैं।
छोटे होते हैं, राइट राइट, ब्रेक नहीं हो। You got it from Rajat Bhatia. Chris Gayle, the universe boss, काफी परेशान करते थे रजत को। सोनू, आपको फर्स्ट क्लास क्रिकेट में किसी ने परेशान किया है जो याद हो गया यार ये
मैं तो
देख परेशान कीजिए, देखिए 4 Day cricket में रेड बॉल में थोड़ा सा चांस होता है और बाकी विकेट पे डिपेंड करता है।
बंदा as a bowler? Right.
Intent जिस बैट्समैन का पॉजिटिव रहता है वो हमेशा ही पॉजिटिव होता है, आपकी लूज बॉल की वेट करता है, वो हमेशा तंग करते हैं। कुछ बैट्समैन हुए हैं बिल्कुल तंग करा उन्होंने, उसमें अपने से लड़ाई है, अपने माइंड से लड़ाई लड़नी पड़ती थी आपको, फ्रेम ऑफ माइंड अपना पॉजिटिव, यार नहीं इसने मुझे तंग किया आज मैं इसे तंग करूंगा।
Oh yes,
तो ये बेसिकली सारा साइकोलॉजिकल है, आप Mentally कितने टफ हैं।
Right.
स्किल को अगर आप टाइम पे यूज करते हैं विद मेंटल टफनेस तो वो इफेक्टिव होती है। करते हैं बिल्कुल एज ए ह्यूमन बीइंग, कई बार आती है मन में ये बात, किसी बैट्समैन ने आपकी पिटाई की होती है, अटैक किया होता है, तो वो चीज़ थोड़ा सा बैक ऑफ माइंड कहीं रहती है, बट उसको आप पॉजिटिव वे में ले जाएं तो वो प्रेशर कम हो जाता है।
Yes yes yes. Yes,
हाँ, वैसे साइकोलॉजिकली कितना डीमोटिवेटिंग होता होगा ना, क्रिस गेल जैसी इंपोजिंग पर्सनालिटी खड़ी हुई है सामने Pitch के सामने, और जिसको पता है कि बस आपने ज़रा सी शॉट फेंकी और वो उड़ा देगा।
seriously boom. और जैसे भी बताया भी रजत ने कि शॉर्ट ऑफ the length cut नहीं रही बॉल, कटर्स भी वहाँ तो बैकफुट पे जाके भी he can you know
हाँ, वो किसी भी तरह से। खैर हमारे स्टैट्समैन बिल्कुल उल्टी बात अभी बता रहे हैं, मतलब बैट्समैन के फेवर वाली नहीं, बॉलर्स के फेवर वाली।
bowlers favour वाली।
मैक्सवेल अभी तक चहल के सामने 8 मैचेस में आए हैं, जिसमें से 6 बार आउट कर दिया गया इनको, और 34 रन बना पाए सिर्फ 39 बॉलें खेल के, मतलब nothing, basically is done nothing against Chahal literally.
ओ बनी बना दिया उनको, बनी अपना। और रजत बता रहे थे कि सारे राज उन्होंने जान लिए थे जब वो प्ले मुंबई <laughs> इंडियंस में ही निकाल लिए थे।
हाँ, सब पिला पिला के उनको <laughs> सारे रन निकाल देते होंगे।
और एडम जैम्पा का जैसे रजत बोल रहे थे, इसी मैदान पे बेस्ट परफॉर्मेंस है, 4 overs 19 runs and 6 wickets, phenomenal performance.
यस,
लेकिन फिर भी वो मैच हार गए थे रजत, आप खेल रहे थे मैच वाला।
बिल्कुल वो मैच हार गए थे हम, और वो साल ऐसा था कि हम सारे मैच हार रहे थे।
<laughs> राइट राइट, स्ट्रगल कर रहे के बावजूद भी
इतनी अच्छी अच्छी परफॉर्मेंस के बाद भी।
देखिए, इंडिविजुअल परफॉर्मेंस से काम नहीं बनता है, टीम की
काम नहीं चलता।
हाँ,
परफॉर्मेंस होनी बहुत ज़रूरी है। और ये 2020 के अंदर ये ज़रूर है, कई बार इंडिविजुअली आपको दूसरी टीम का बैट्समैन अकेले ही आपको हरा सकता है, बट ज़्यादातर ऐसा होता है कि ऐसा होता नहीं है। बट 2020 के अंदर ये एक ऐसा फॉर्मेट है जिसमें ये हो सकता है।
चलिए, टीम परफॉर्मेंस India की अच्छी हो आज उम्मीद करेंगे। इस बीच यूट्यूब पे क्या कह रहे हैं भाई हमारे लिसनर्स, जरा देखा जाए।
बड़ा ज़बरदस्त रिएक्शन आ रहा है यूट्यूब पे, और जितने भी यूट्यूब के हमारे व्यूअर्स हैं वो लगातार ये क्वेश्चंस भेज रहे हैं और सारे क्वेश्चंस अभी मेजॉरिटी लग रहे हैं वो बोल रहे हैं कि India जीतेगा, India तो जीतेगा ऑब्वियसली।
India जीतेगा और
इसके अलावा भी कुछ क्वेश्चंस हैं, थोड़े पूछिए यार, India जीतेगा थोड़ा हाय हेलो बहुत हो रही है आपस में।
हाँ, हाय हेलो बहुत हो रही है। प्रिया कुमारी आपको हेलो कह रही हैं, कोई मिस्टर झा हैं वो आपको हेलो कह रहे हैं, और कोई दिल भेज रहा है, पंकज कुमार है लेकिन वो
<laughs> रजत को बोल रही है, सोनू को, राइट राइट, लगातार दिल दिल भेजे जा रहे हैं हमारे। तो ये क्वेश्चन से भेजिए और आप you can dial also, आप डायल भी कर सकते हैं और कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपके सामने हैं, you can call any time, आपके डायलेंट भी लिए जा रहे हैं यहाँ पर।
यस, हमारी स्क्रीन पे एक नंबर चल रहा है, उसको आप कॉल इन कर सकते हैं एंड डायरेक्टली बात कर सकते हैं रजत भाटिया से।
राइट, तो आपको क्या लग रहा है, अभी पिच भी देख ली हम लोगों ने रजत और सोनू के, कितना स्कोर यहाँ पर लाइक मैनेजेबल होगा फॉर?
मेरे ख्याल से पहले दो ओवर में ये बताना अच्छा रहेगा, क्योंकि पहले दो ओवर में ही आप बैट्समैन भी एनालाइज कर लेता है कि ये विकेट नीचे रह रहा है, इस विकेट में बाउंस अच्छा है, बॉल मूव हो रहा है या रुक के आ रहा है।
Right right right,
कई बार ऐसा होता है कि आप विकेट सोच दिखती कुछ है और होती कुछ है, और खासकर ये कुकाबुरा का बॉल है, और कुकाबुरा का बॉल कई बार ज़्यादातर बहुत लंबा लंबा स्विंग करता है।
behave कैसे करती, राइट right right right,
क्योंकि इसके बाद जो मैच खेला जा रहा है वो बेंगलोर में खेला जा रहा है, और वहाँ पे तो आपको छक्के ज़्यादा दिखते हैं, सिंगल कम दिखते हैं।
राइट, हाँ,
बाउंड्री ज़्यादा दिखती हैं और क्या कहते हैं, तो पहले एक दो ओवर में शायद हम ठीक तरीके से आइडिया बता पाएँ।
Yes yes yes, better.
बट फिर भी मैं अगर आप बोलें तो मेरे ख्याल से 170 से ऊपर अगर बने तो बहुत बढ़िया है,
170 मिनिमम होना चाहिए India के
होना चाहिए।
Sonu.
लिए for a winning total.
बिल्कुल देखते हैं, बाकी आज 28 डिग्री है टेम्परेचर, तो देखना पड़ेगा। बिल्कुल ठीक रजत वाली बात है कि 2 या 3 ओवर में आपको आइडिया लग जाएगा कि किस पेस पे बॉल आ रहा है, बैट पे कैसा आ रहा है, इवन बाउंस है। अगर वो इवन रहता है जिस प्रकार से India में हमारे विकेट्स होते हैं, और अगर ओपनिंग पार्टनरशिप अच्छा स्कोर कर लेती है, पावर प्ले में बहुत इंटेंट करता है, अगर ये पावर प्ले कैश कर लेते हैं बिना विकेट्स गिराए तो 180 हो सकता है, 180 प्लस पे जा सकते हैं हम लोग Intent पे।
Right. इंटरनेशनल मैचेस में तो अभी तक खैर एक ही T20 match खेला गया है यहाँ पे, और वो वैलेंटाइंस डे के दिन। क्रिकेट में छुट्टी उट्टी नहीं मिलती है, जिस दिन छुट्टी होती है उसी दिन मैच करा देते हैं। संडे को देखिए आज मैच खेल रहे हैं, वैलेंटाइंस में India खेल रही थी श्रीलंका के साथ और 82 पे श्रीलंका ऑल आउट हो गई थी और 84 रन आराम से बना लिए थे 13 ओवर में, 14 ओवर में अगले।
और इसी जगह इसी जगह।
देखो फैंस के लिए ये गेम है, ये गेम India में नंबर 1 क्यों है?
हाँ,
क्योंकि इसके सबसे ज़्यादा फैंस हैं और फैंस के लिए ही किया जाता है। जिस दिन छुट्टी के दिन ज़्यादा से ज़्यादा फैंस आ सकें।
अच्छा, what happens when you guys have to play छुट्टी के दिन? हम तो ठीक है आते हैं, we can feel what we are feeling.
देखो सिद्ध भाई, ये शादी से पहले अलग सिचुएशन होती है, शादी के बाद अलग होती है।
हाँ <laughs>
आप
और <laughs> अब अभी मैं
नहीं, हमारे लिए कोई हॉलीडे नहीं है। हमारे
हाँ
right right
लिए तो ये है कि जब तक आप खेल रहे हैं, आज संडे है, इसका मतलब
हाँ,
हाँ,
छुट्टी ज़रूरी नहीं है ना हो।
2 दिन पहले ट्रेनिंग भी कर रहे हो आप मैच के लिए
right,
बिल्कुल जी, बहुत।
पहुंच के।
आप अगर कैंप में हैं तो फिर कोई छुट्टी वगैरह नहीं है।
no off days, right
हाँ, ये ज़रूर है कि हम लकी हैं कि हमें दिवाली के लिए हमें कई बार घर हम चले जाते हैं उस तरीके से बोर्ड।
वो भी ट्रेंड अब हो गया है बोर्ड में। पहले तो वर्ल्ड कप मैच भी देखे हैं दिवाली के दिन खेले जा रहे थे India के।
पहले दिवाली के दिन खेले जाते हैं,
हाँ
देखिए, ऐसा है कि ये सब चीज़ें शायद इसलिए भी हैं कि एक ओकेजन टाइम होता है और पहले बोर्ड इस तरीके से देखी करती कि ओकेजन टाइम है तो शायद आप फील्ड में आके बहुत मिल के सेलिब्रेट कर सकते हैं, अगर India जीतती है तो पटाखे मिल के बजा सकते हैं।
बिल्कुल। हाँ
बट कई बार वो चीज़ें फिर उल्टी पड़नी स्टार्ट हो जाती हैं कि पटाखे आप बजा नहीं सकते, वो
<laughs> right right
मजा नहीं
पटाखे
right right
सकते, वही जाते हैं।
वेस्ट जाते हैं।
right.
<laughs>
और
फैमिलीज को अलाउड भी कर दिया बोर्ड ने। देखो थोड़ा सा स्ट्रेस वो होता था,
हाँ, ये तो
right right
अब पहले ये अलाउड नहीं था, अब फैमिलीज को अलाउड कर दिया क्योंकि छुट्टी के दिन क्रिकेट खेलते हैं तो
काफी अच्छी बात है बिल्कुल।
right
at least travel करते हैं तो फैमिलीज को भी थोड़ा टाइम मिल जाता है
right right,
आसान लाइफ नहीं है ये क्रिकेटर
स्पेंड करने के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल नहीं है।
की।
और अब टीम्स लाइनअप स्टार्ट हो गई और मैं ऋषभ पंत को देख रहा हूँ ग्राउंड में विद MS Dhoni. तो ऑब्वियसली MS Dhoni उनके आइडल थे और आजकल कैंपेन भी चला रहे हैं वो कि भैया आप मेरे आइडल थे लेकिन अब मेरे आप राइवल हैं।
हम्म
तो आप देख रहे हैं ऋषभ पंत को वर्ल्ड कप के स्क्वाड में, क्योंकि MS के प्रसाद ने भी बोला था कि मैं अभी इनको चांस दिया जा रहा है इस सीरीज में, we are trying him out के वर्ल्ड कप के लिए, तो लगता है
कैपेबिलिटी है, बिल्कुल 100% कैपेबिलिटी है, बट इसको कंसिस्टेंट होना पड़ेगा ऋषभ को, जो अडेप्टिव होना पड़ेगा।
नो डाउट अबाउट it, उसमें कोई दो राय।
जितनी जल्दी ये अडेप्टिव करेगा अपने को सिचुएशंस के अकॉर्डिंगली, जैसे धोनी क्यों लेजेंड बने हमारे, अडेप्टिव हो गए, सिचुएशन को रीड करना आ गया, अडेप्ट करना आ गया, कब आपने अटैक करना और आप आप देखिए ये जो एक दो मैच में पीछे आउट हुए, इनकी जो स्ट्रेंथ है वो स्ट्रेंथ है सामने क्लियर करना, बट ये अपनी स्ट्रेंथ को छोड़ के कभी रिवर्स ट्राई कर रहे थे, कभी कुछ कर रहे थे।
कंसिस्टेंसी रही हो। राइट, पैडल वगैरह। हाँ।
टीम मैनेजमेंट ने इनसे ये बात करी होगी कि भैया आप अपनी स्ट्रेंथ पे खेलो, हमने आपको इसीलिए सेलेक्ट किया है, you are a dangerous player. तो अगर वो इंटेंट जल्दी सीख जाएंगे तो बिल्कुल सेट हो जाएंगे टीम में।
रजत, आपको लग रहा है लगातार चांस मिल रहे हैं और ऑब्वियसली फिनोमिनल टैलेंट हम जानते हैं क्या खेलते हैं। 100 देखिए वहाँ ऑस्ट्रेलिया में भी लगाई, इंग्लैंड में भी लगाई थी, फर्स्ट विकेट कीपर बन गए हैं आउटसाइड एशिया लगाने वाले सेंचुरीज। तो वर्ल्ड कप स्क्वाड में इनको होना चाहिए genuine match winner like Rishabh Pant.
देखिए, अगर आप किसी एक यंगस्टर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो वो Rishabh Pant ही हैं।
Right, oh yes,
अगर आप दिनेश कार्तिक को देखना चाहते हैं, दिनेश कार्तिक बहुत टाइम से इंडियन टीम के साथ रह चुके हैं,
बिल्कुल।
राइट,
बहुत लंबा टाइम इंडियन टीम के साथ, बट क्योंकि MS Dhoni थे तो शायद वो अपनी जगह बना नहीं पाए। बट ऐसा नहीं है कि MS Dhoni जब नहीं भी थे तब भी वो खेल रहे थे, तब उन्होंने उस तरीके की, तब वो यंगस्टर थे, तब जो आज ऋषभ पंत की एज है तब वो दिनेश कार्तिक की एज थी, तब उनके साथ पार्थिव पटेल का कॉम्पिटिशन चलता था।
बिल्कुल
तो मैं कहूँगा कि अब एक टाइम आ चुका है कि अब आप एक ऐसे यंगस्टर पे इन्वेस्ट कीजिए जिसको आप chances दीजिए,
Right,
दीजिए,
क्योंकि आने वाले टाइम में तो आपको एक ऐसा विकेट कीपर चाहिए जो धोनी को रिप्लेस कर सके।
oh yes,
बिल्कुल।
और वो वाली बात अगर आप देखेंगे तो फिर मेरे ख्याल से अभी मुझे ऋषभ पंत में दिखती है। हाँ, हालांकि कार्तिक भी अच्छे, ऐसा नहीं है कि अच्छा प्लेयर नहीं है, बहुत अच्छे प्लेयर है, बट फिर भी मेरे नज़र से देखना चाहें तो मैं तो ये कहूँगा कि ऋषभ पंत एक अच्छी Choice है।
Rishabh Pant. Rishabh Pant according to Rajat is going to the World Cup और ऑब्वियसली the great MS Dhoni के बाद अगर कोई रिप्लेस कर पाएगा उन्हें तो that is Rishabh Pant for you
That's Rajat Bhatia's view and his view, and what about your view?
and our views.
X factor है उनमें, वो चीज़ जो चाहिए।
Yes, and right.
So unanimously हमारा क्रिकेट लाउंज कह रहा है कि Rishabh Pant is the
बिल्कुल
और आप लोग बता सकते हैं, आप लोग अपने रिएक्शन दीजिए।
man. Yes, of course, आप अपने कमेंट दे सकते हैं।
राइट,
You can always disagree with us, that's okay with us. तो यहाँ पे बस मैच शुरू ही होने वाला है। ऋषभ पंत के बारे में इस बीच बता दें कि 13 T20 matches में 229 run with a highest score of 58 बना चुके हैं। तो that's just the beginning, अभी तो शुरुआत है, अभी काफी कुछ करेंगे।
इंटरनेशनल, राइट। और जैसे सोनू बोल रहे थे, अगर वो रैश स्ट्रोक खेलना बंद कर दें, स्ट्रोक जैसे मारते हैं, वी में खेलते हैं, उनकी स्ट्रेंथ वहां पर है और सडनली वो पैडल लगाना चालू कर देते हैं,
हाँ, वो ऐसे लगता है बोर हो जाते हैं नहीं कि मैं it's too easy for me, अब मैं कुछ नया ट्राई करता हूँ।
कभी कभी ज़्यादा ट्राई करने लगते हैं ज़्यादा।
वो ओवर एंथुजियास्टिक हैं, डेंजरस प्लेयर हैं, वो ऐसे स्टार हैं हमारे पास, अगर वो प्रॉपरली हम उनको यूज़ कर लेते हैं, he is a coming legend and a big star. जैसे वो बॉल क्लियर करते हैं, बट वो ये उनको अडेप्टिव
राइट
ह्यूज वर्ड्स।
होना है, सीखना है कितनी जितनी जल्दी।
राइट।
धोनी के उनको एक एडवांटेज है कि धोनी उनके साथ खेल रहे हैं, बहुत बड़ा एडवांटेज है, उनसे वो लर्निंग एक्सपीरियंस लेंगे और उसको मिक्स कर लेंगे अपने अंदर, तो he will be another legend for us.